काफ़ी वियर्ड है ये कहना, मैंने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि मैं ये कहूँगा, बट मैंने ऑल एलीट wrestling रेवोल्यूशन 2022 के रिव्यू की वीडियो बनाई है, तो जाकर देख सकते हो आप, जाकर। तो yes, so my champions of the world, मैं हूं 3dxchetan and today we are going to take a look at कि कौन-कौन से सुपरस्टार्स के पेयर्स ने, यानी कि कौन-कौन से मैचेस ने wrestlemania को हेडलाइन किया दो या दो से ज़्यादा बार। इनफैक्ट मैं उनको रैंक करने वाला हूँ, यानी कि नीचे से ऊपर तक की रैंक में डालूंगा और जो सबसे ऊपर होगा, यानी कि जो सबसे बाद में आएगा, वो मेरे लिए सबसे फेवरेट रहेगा when it comes to these matches. जिसकी शुरुआत ही करता हूँ मैं mister T and Roddy Rowdy Piper से। I know कि काफ़ी वियर्ड लग रहा होगा ये सुनकर कि क्या बात कर रहा है यार, ये तो बहुत ही पॉपुलर था। पर देखो यार, जब मेरी रैंकिंग है तो मेरे हिसाब से होगी और मेरे टाइम पे भाई साहब ये कुछ भी नहीं था mr t और roddy piper. जब मैंने देखनी शुरू करी थी ना, Roddy Piper was already a hall of famer. <laughs> उनका सिर्फ शो आया था पाइपर्स पिट, तो मेरे को वहीं से पता चला था कि ओ my God, roddy piper भी कोई ऐसा लेजेंड है, काफ़ी बढ़िया है। तो ये है, बट इतना ये है कि एटलीस्ट मेरे को इतना पता है कि जो पहला wrestlemania का मेन इवेंट हुआ था उसमें mr t और roddy piper इन्वॉल्व थे, वो टैग टीम मैच था। और जो दूसरी wrestlemania यानी कि wrestlemania 2, उसमें mr t और roddy piper के बीच हमें बॉक्सिंग मैच देखने को मिला। In case you don't know, Mister T is a boxer, तो इसीलिए you know wrestlemania में उनको यूज़ किया गया because popularity लाने के लिए। तो I know कि इनके बीच जो भी पहले दो क्लैश हुए थे वो दोनों सिंगल्स मैचेस नहीं थे, पहला टैग टीम था, दूसरा सिंगल्स मैच था। और जो दूसरा मैच था wrestlemania 2 का, एक्चुअली में वो, वो वाली wrestlemania थी जिसमें हमें तीन अलग-अलग वेन्यू से इवेंट देखने को मिला था। भाई क्या ही वाइल्ड चीज़ें हो रही थी ना उस टाइम पे। नंबर 3 पर मैंने रखा है The Rock versus John Cena and मेरे को लगता है कि ये वाला रखना इजी था मेरे लिए when it comes to next 3 matches. तो the Rock versus John Cena I think काफ़ी क्लोज है, लाइक इसको बहुत क्लोजली हमने फॉलो किया था। And John Cena of course we know कि the rock के साथ गए थे तो wrestlemania की लाइक शान ही अलग बन गई थी। और इसकी राइवलरी भी wrestlemania 27 से ही शुरू हो गई थी, जब 28 में हमें पहला इनके बीच मेन इवेंट देखने को मिला एंड 29 में इनके बीच चैंपियनशिप के लिए मैच देखने को मिला। और ये जो 2-3 साल थे ये सिर्फ John Cena and the Rock के बेस पर ही थे। बट कंसिडरिंग कि किस तरह से मेरे को सेकंड जो इनका मैच था वो ऐसा उतना कुछ खास लगा नहीं, इसलिए मैंने इस मैच को रखा है नंबर 3 पर। वहीं नंबर 2 पर मैंने रखा है the Rock and Stone Cold Steve Austin के मैचेस। और इनकी राइवलरी तो मेरे को लगता है कि आपको बताने की जरूरत नहीं है, अगर आप आ, उस टाइम पे थे भी नहीं तो भी आपने कहीं ना कहीं से सुन ही लिया होगा कि किस तरह से रॉक एंड ऑस्टिन की ग्रेटेस्ट राइवलरी में से एक आती है।
और उस टाइम पे wwe को एटीट्यूड एरा में अगर किसी ने मोर पॉपुलैरिटी दी तो वो रॉक एंड ऑस्टिन की ही राइवलरी थी। और इनके बीच बेसिकली हमें मैचेस देखने को मिले when it comes to WrestleMania के मेन इवेंट्स तीन, एक 1999 में, एक 2001 में और एक 2003 में। हर दो साल के गैप में इनके बीच मैच देखने को मिल रहे थे उस टाइम पे। और हुआ क्या, जो वो तीन wrestlemania के मैचेस थे उनमें से सिर्फ दो टाइम ऐसा हुआ जब वो मेन इवेंट्स में कंसिडर किए गए, वो थे wrestlemania 15 और wrestlemania 17। तो I I don't think so कि रॉक एंड ऑस्टिन के बारे में मेरे को ऐसा इतनी बात करने की ज़रूरत है, because you know all the drill. And मैंने एटीट्यूड एरा को क्योंकि बाद में फॉलो किया था तो इसीलिए मेरे को लगता है कि नंबर टू पर रखना जस्टिफाई रखता है एटलीस्ट मेरे लिए। I know कि this is the greatest WrestleMania like rivalry of all time, but for me it stands at number two. Number one पर जो मैंने रखी है, it is going to be shocking for lot of people and it is Roman Reigns and Brock Lesnar. ये भी ऑलरेडी दो मैचेस कर चुके हैं। पहला 2015 के मेन इवेंट में जो देखने को मिला था, अगला wrestlemania 34 में जो कि लेट से कि डिसअपॉइंटिंग था। एक तो हम लोगों की एक्सपेक्टेशंस ही गलत थी, हमने पहले डे मेल्जर चाचा के सुन के अपना ये मन बना लिया था कि भाई सब Roman Reigns जीतने वाले, ये तो क्या फ़ायदा मैच देखने का। टर्न्स आउट कि brock lesnar जीत गया। And now like this match is interesting considering कि पिछले एक साल के अंदर दोनों सुपरस्टार्स का कैसे कैरेक्टर इवॉल्व हुआ है, and we want to see कि एक्चुअली में Roman Reigns क्या wrestlemania जैसे मेन इवेंट में हरा पाएंगे brock lesnar को, क्योंकि अभी तक वो मेन इवेंट में wrestlemania के हरा नहीं पाए। पहले तो सेथ रॉलिंस ने बीच में आके you know अपना ब्रीफ केस कैश इन कर दिया, सेकंड में brock lesnar जीत गए, and third could be the time for the big dog Roman Reigns और maybe the tribal chief Roman Reigns. Big dog तो भाई बहुत पीछे रह गया है। तो यस, ये थे मेरी तरफ से रैंकिंग्स उन मैचेस की जो कि wrestlemania में मल्टीपल टाइम हेडलाइन करते दिखाई दिए। नाउ कमेंट्स में मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि when it comes to these matches जो कि मल्टीपल टाइम मेन इवेंट किए, आपका फेवरेट कौन सा रहा है? कमेंट्स में लिखो, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
wrestling फैंस को पास बुलाया, मीठे शब्दों से सबका दिल था चुराया, अपने नाम का सच टर्म था बनाया, दो लाख का इसने परिवार था जुटाया। पर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।